How to fix Vivo call ended problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कॉल एंडेड प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करना है वीवो के फ़ोन पे। ठीक है, इसका बेस्ट तरीका क्या होता है मैं आपको वो इस वीडियो पर बताऊंगा। आप सिंपली उन सॉल्यूशन को करके देखिए, आपका जो प्रॉब्लम है दोस्तों उनसे फिक्स हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि दोस्तों ये कॉल एंडेड का प्रॉब्लम है, सिर्फ यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ देर के लिए ही होगा। ठीक है, ज़्यादा देर आपको कॉल एंडेड का प्रॉब्लम नहीं होगा। ठीक है, कभी-कभी नेटवर्क की वजह से हो जाते हैं तो कभी-कभी ऐसा अपने आप भी हो जाते हैं। तो सिंपली वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देख लीजिए और वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक कर दीजिएगा। यदि आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है उसके लिए वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक दिया हुआ है और साथ ही साथ किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन। तो सबसे पहले तो दोस्तों इसका सबसे अच्छा तरीका तो यही है कि आप फ़ोन को स्विच ऑफ कर दें। ठीक है, स्विच ऑफ करके दोस्तों कुछ एक मिनट दो मिनट के बाद आप फ़ोन ऑन कीजिए, उसके बाद ट्राई करके देखिए, उससे कई बार Problem Solved हो जाते हैं। यदि Problem Solved हो गया तो ठीक है, नहीं हो रहा है Problem Solved दोस्तों आपको सेटिंग पर आ जाना है। सेटिंग पर आने के बाद स्क्रॉल डाउन करें और यहाँ पे दोस्तों आपको सिस्टम मैनेजमेंट पर जाना है। यहाँ जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करके बैकअप एंड रीसेट पर क्लिक करना है। उसके बाद रीसेट नेटवर्क सेटिंग पर क्लिक करके कौन सा सिम पर आपको प्रॉब्लम आ रहा है उस सिम को सेलेक्ट करें, रीसेट सेटिंग पर दबा दीजिए और अपना मोबाइल नंबर, अपना मोबाइल पासवर्ड देके दोबारा से इस रीसेट सेटिंग पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं मोबाइल रीसेट नेटवर्क सेटिंग रीसेट हो चुका है। ठीक है, ये करने के बाद दोस्तों मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कीजिए। मोबाइल रिस्टार्ट करने के बाद दोस्तों देखेगा प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, तो ये एक सिंपल सा और बेसिक सा सॉल्यूशन है, इसको करके देखिए सॉल्व हो जाता है प्रॉब्लम तो आपका काम बन चुका है। दोबारा से प्रॉब्लम आ जाते हैं तो दोस्तों आप मोबाइल को एयरप्लेन मोड कर दीजिएगा। ठीक है, एयरप्लेन मोड करके तीस सेकंड जैसा आपको एक से, अ, एक मिनट जैसा वेट कर लेना है। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्या करना है, डिवाइस को रिस्टार्ट करना है। ठीक है, एयरप्लेन मोड को डिसेबल मोड कीजिए, एयरप्लेन मोड कीजिए, एक मिनट वेट कीजिए, डिवाइस को रिस्टार्ट करके दोबारा से एयरप्लेन मोड को डिसेबल करके आप कॉल करके ट्राई कीजिए, उससे आपका Problem Solved हो जाएगा। ठीक है, साथ ही साथ दोस्तों आपको इस तरह का प्रॉब्लम होते रहते हैं डिवाइस पर, तो दोस्तों आप सिंपली सिस्टम अपडेट पर जाके सॉफ्टवेयर को अपडेट करें। ठीक है, मोबाइल सॉफ्टवेयर को अपडेट कर लीजिए, तो मोबाइल सॉफ्टवेयर अपडेट करने से भी इस तरह का जो इशू होते हैं वो सिंपली फिक्स हो जाएगा। ठीक है, तो ये सब आप कर सकते हैं। उसके बाद भी दोस्तों यहाँ पर प्रॉब्लम जो है आते रहते हैं, तो आप यहाँ पर और क्या कर सकते हैं, एप्लीकेशन एंड परमिशन पर जाके ऐप मैनेजर को ओपन कीजिए। ऐप मैनेजर पे जाके दोस्तों यहाँ पे एक और सॉल्यूशन है जो मैं आपको शो करके बता देता हूँ, ठीक है। स्क्रॉल डाउन करके नीचे आपको फ़ोन सर्विस पे जाना है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा जो डायलर है वो है फ़ोन, उसमें हमें क्लिक करना है। फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके ओके कर देना है। इंटरनल स्टोरेज पर जाके क्लियर डेटा पर क्लिक करके इसको भी ओके कर देना है, ठीक है। सिंपल तरीके से आप इसको फॉलो कीजिए और ये करने के बाद डिवाइस को एक बार दोबारा से रिस्टार्ट कीजिए, तो इससे आपका कॉल एंडेड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये कॉल एंडेड का प्रॉब्लम जो है, जैसे कि मैंने आपको कहा नेटवर्क के इशू के वजह से आते हैं, नेटवर्क का सॉल्यूशन मैंने आपको दे दिया। तो कभी-कभी सर्वर का भी इशू आते हैं। सर्वर का इशू में दोस्तों आपको वेट करना होगा थोड़ा सा, ठीक है। प्रॉब्लम अपने आप सॉल्व हो जाएगा, या तो फिर आप कस्टमर केयर को कॉल करके पूछ सकते हैं कि ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है। तो आपको बता देगा कॉल एंडेड का प्रॉब्लम क्यों हो रहा है। यदि आपका दोस्तों फ़ोन पे ऐसा हो रहा है तो आप किसी दूसरे फ़ोन से कस्टमर सर्विस को कॉल करके भी पूछ सकते हैं, ठीक है। तो वो आपको इसका सॉल्यूशन बता देगा। तो दोस्तों बस ये था कॉल एंडेड का सॉल्यूशन। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आता है वीडियो तो दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.